बुधवार का दिन भगवान गणेश की आराधना का दिन है। जीवन में सुख समृद्धि के लिए भगवान गणेश की पूजा हर किसी को करनी चाहिए। गणपति जी प्रथम पूज्य देव हैं और इसीलिए किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत बिना इन्हें याद किए, इन्हें निमंत्रण दिए हो ही नहीं सकती। ऐसी मान्यता है कि इनकी अगर सच्चे मन से आराधना करें तो रुके हुए तमाम कार्य बनने लगते हैं। बुधवार के दिन छोटे छोटे प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको छोटे छोटे ऐसे प्रयोग बताएँगे जो आपके किस्मत को बदल सकता है। देखिए, गणेश जी को कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जो अति प्रिय है। आज हालाँकि मूंग के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन एक छोटा सा प्रयोग जो आपके लिए जानना आवश्यक है, क्योंकि जीवन में जो इस कोरोना वायरस के कारण परेशानी आई हुई है, उससे मुक्ति पाने के लिए छोटे छोटे प्रयोग आपको मदद करेगी। देखिए, बुधवार के दिन भगवान गणेश को आपके पास कुछ हो या ना हो, सूखा धनिया और गुड़ का अगर भोग लगा दे तो इससे धन आता है, आपके तमाम रुके हुए कार्य तुरंत बनने लगते हैं। याद रखिए, गुड़ और धनिया ये बहुत ही शुभ फल देते हैं। बाद में इसको आप प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। गणेश जी को दुर्वा दल अति प्रिय है। दुर्वा घास होता है एक प्रकार का, और उसके तीन पत्ते या पांच पत्ते आपको लेने हैं, गांठ नहीं होनी चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। तो दुर्वा दल का माला अगर बना के आप उनको पहना सके लाल धागे में बांधकर, और उनको सिंदूर अर्पित करें। अगर आप पुरुष हैं तो महिलाएं सिंदूर अर्पित नहीं करेंगी। ऐसा करने से जीवन की समस्त परेशानियां दूर हो जाती है, सभी समस्याओं का समाधान निकल आता है। वैसे तो भगवान गणेश जी को आप अगर लगातार सात बुधवार तक या सिर्फ कभी भी आप सात बुधवार गुड़ का भोग लगाएं तो जीवन में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती। ऐसा कभी नहीं होगा कि आपको किसी चीज़ की आवश्यकता है और वो चीज़ आपके पास नहीं है। यानी गुड़ अर्पित करने से आपके जीवन के हर बाधा को गणेश जी दूर करते हैं। अगर माँ लक्ष्मी की अस्थायी कृपा चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी हमेशा ही आपके जीवन में खुशियाँ बरसाती रहे, तब गणेश जी को आप थोड़ा सा घी और गुड़ का भोग लगाइए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपके ही घर में रहेंगी और कहीं नहीं जाएंगी। बहुत सिंपल प्रयोग है, लेकिन ये प्रयोग करने के बाद आपको खुद लगेगा कि अब बरकत होने लगी है और जीवन में धन की मुश्किलें दूर होने लगी है। आक, जिसको हम आ, जैसे शिव जी को अर्पित करते हैं ना आग का पुष्प तो ये आग का पुष्प अगर आप गणेश जी को अर्पित करें, जो उनको अति प्रिय है तो ऐसा करने से अस्थाई तौर पर घर में लक्ष्मी का वास होता है। लेकिन संख्या होगा आठ की, यानी आठ अर्क आग के पुष्प अर्पित करें। बुधवार के दिन अगर आप किन्नर को कुछ पैसे दान में दें और उनसे एक रुपया आशीर्वाद के रूप में लेकर उसको आप अपने धन के स्थान पर रखें तो धन की कमी कभी नहीं होती है, बरकत होती चली जाती है। वैसे जब भी आप बुधवार के दिन कोई भी ज़रूरी काम के लिए घर से निकलें तो पहले थोड़ा सा हरी सौंफ खा लें और फिर निकलें। आपका जो भी काम के लिए आप निकलेंगे ना, उसको बनने की संभावना बढ़ जाती है। वैसे तो बुधवार के दिन बहुत सारे लोग रंग के दिन के अनुसार रंग वाले कपड़े पहनते हैं, वो भी पहनना अति शुभ माना जाता है, आप वैसे भी पहन सकते हैं। बुध का मंत्र होता है ओम ब्रांग ब्रिंग ब्रोंग सह बुधाय नमः। ओम ब्रांग ब्रिंग ब्रोंग सह बुधाय नमः। इस मंत्र का जप करने से आपका बुध अच्छा होता है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जिसके बारे हम चर्चाएँ जारी है, अंत तक बने रहिए। अगर आप गाय को हरा साग या हरी जो घास होती है कुछ भी खिला दें, हरा फल भी खिला सकते हैं, तो आपका जो बुद्ध है, जो बुद्धि की समस्या है, जो आप सही डिसीजन लेने की क्षमता है, वो बढ़ जाती है। अगर गणेश जी के सामने दो हल्दी की गांठ अर्पित करें तो ये आपके जीवन में लक्ष्मी को स्थिर करेगा। इसको बाद में संभाल के आप वहीं पर मूर्ति के पास ही रहने दें, कोई दिक्कत नहीं है। और हल्दी की गांठ आप साइड में रख दीजिएगा, नियमित रूप से पूजा वगैरह करते रहें। अगर पहले से रखा हुआ है तो उसको भी, उसी को आप फिर से पूजा कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जब वो लगे कि ख़राब हो रहा है छः महीने के बाद करीब, तब हटाकर मिट्टी में दबा दीजिएगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि गणेश जी की कृपा आप पे कितनी बरस रही है। लेकिन प्रथम पूज्य गणेश जी को आप जब भी पूजा करें, उनका नाम पहले स्मरण करें। महिलाएँ गणेश जी को नहीं सिंदूर अर्पित करेंगी, पुरुष कर सकते हैं। महिलाएँ उन्हें लाल पुष्प अर्पित करेंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। वैसे तो गणेश जी को आक का पुष्प, आक वही आंकड़े का पुष्प जिसको कहते हैं, बहुत पसंद है। शत्रु विरोधी शांत रहते हैं। अगर आप गणेश जी को आक का पुष्प अर्पित करते हैं तो। वैसे बुधवार के दिन अगर शत्रु ज़्यादा परेशान करे तो आक के पत्ते पर आक के दूध से ही शत्रु का नाम लिखकर आक के पेड़ के नीचे दबा दे मिट्टी में, तो शत्रु मुक्ति मिलती है।
अगर आपका बुध दूषित है या आपकी वाणी की समस्या है, आप कुछ बोलते हैं किसी को भी अच्छा नहीं लगता, लोग आपकी बातों का गलत मतलब निकालते हैं, तब ऐसे में आप मूंग की दाल और तांबे के वस्तु का दान बुधवार के दिन कर सकते हैं। कोई ना मिले तो किसी पास के मंदिर में जाकर रख दें तो आपके बुध की समस्या से आपको मुक्ति मिल जाएगी। किसी मंदिर में रख दें। लेकिन आज हम आपको चावल का एक खास प्रयोग बताएँगे। देखिए, भगवान गणेश जी सुख, शांति और वैभव के देव हैं, बुद्धि के देव हैं। तो बुधवार के दिन जब चतुर्थी तिथि हो तो एक केला का पत्ता ले आए। अगर केला का पत्ता न मिले तो फिर पान का पत्ता ले आए। अब गणेश जी की प्रतिमा उसी पर रखें। अगर पहले से स्थापित कर दिया है तो सामने में रख दें। अब इस पत्ते के ऊपर तीन चीज़ रखनी है। पहला है चावल की ढेरी बनाकर रखें, दूसरा है मोदक या लड्डू, और इसके ऊपर चावल के ऊपर रखिए आप एक एक सिक्का। सिक्का रखने के बाद आप गणेश जी की पूजा करें, अपनी मन्नत कहें और फिर जो चावल की ढेरी आपने बनाई है उसको अपने घर के जहाँ पर आपका चावल बनता है किचन में, वहाँ पर उसी डब्बे में रख दें। और आप चाहें तो अलग से इस चावल का खीर बनाकर भी पूरे परिवार के साथ प्रेम से प्रसाद के रूप में खाइए। और जो मोदक रखा है उसको पूरे घर के साथ प्रसाद के रूप में खाना है। और जो सिक्का है उसको आपको लाल कपड़े में लपेट के या लाल धागा बांधकर अपने पर्स में या धन के स्थान पे रख लें तो जीवन में धन की कमी नहीं होगी। तो बुधवार के दिन ये छोटे-छोटे हमने आपके साथ बहुत सारे प्रयोग की बात की। ये आपके जीवन के मुश्किलों से आपको बचाएगा, आपके जीवन के कष्टों को दूर करेगा। क्योंकि बुधवार के दिन प्रथम पूज्य गणेश जी का दिन है और गणेश जी हमारे जीवन के बस ये समझ लें कि सही राह दिखाते हैं हमेशा, इसीलिए उनके साथ माँ लक्ष्मी की भी पूजा करें। और इसीलिए तो हमने कहा कि हल्दी की गांठ अर्पित करें ताकि आपका गुरु भी अच्छा रहे और बुध भी बेहतर हो और जीवन में कभी किसी चीज़ की कोई परेशानी ही ना हो। गणेश जी की कृपा से निर्विघ्न रूप से आपके हर कार्य बनते चले जाएं। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें।